दोस्तों, किया पूरी तरीके से तैयार है अपनी Sonet, जो कि एक सब कॉम्पैक्ट SUV होने वाली है और बहुत ही बेहतरीन और शानदार सब कॉम्पैक्ट SUV होने वाली है। उसके ग्लोबल डेब्यू के लिए पूरी तरीके से तैयार है, जो कि सात अगस्त को होने वाला है। अब देखिए दोस्तों, इसके अलावा आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि Kia Sonet से रिलेटेड हमारे पास कई स्पाई शॉट्स और कई स्पाई इमेजेस आ चुकी हैं अब तक, जिसमें इसके डिज़ाइन का हमें पूरी तरीके से आइडिया लग चुका है कि ये कैसी दिखने वाली है। इसके अलावा कई स्पाई शॉट्स हमारे पास इसके इंटीरियर से भी रिलेटेड हैं, जो कि इसमें हमें दिखा रहे हैं कि इसके कैबिन में हमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल अगर बात करी जाए तो हमें क्लियर है कि इसका डिज़ाइन हमें किस तरीके का देखने को मिल जाएगा, जो कि इसका प्रोडक्शन रेडी मॉडल आएगा उसमें। दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि सात अगस्त को किया की Sonet पूरी तरीके से अनवेल कर दी जाएगी एक इवेंट में। इसके अलावा सबसे मेन चीज जो है इस वीडियो में वो आपको बता देता हूं कि किया की जो Official Website है वहां पर इसको शोकेस कर दिया गया है, वहां पे इसकी लिस्टिंग जो है वो दिखा दी गई है। देखिए, इसके अलावा दोस्तों एक चीज यहाँ पे आपको और बता दूं, ये जो लिस्टिंग इसकी Official Website पर की गई है Sonet की, इसके अलावा हमारे पास इसके डिटेल्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है। तो केवल और केवल लिस्टिंग में आप इसकी एक फोटो वगैरह ही देख पाएंगे, इससे एडिशनल और कुछ भी नहीं दिया है वेबसाइट पे। हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक चीज और है, यहाँ पे आपको बता दूं ये जो Kia Sonet की लिस्टिंग की गई है इस पे आप Official Website पे जाके इसको बुक कर सकते हैं, यानी कि रजिस्टर कर सकते हैं इसके लिए। तो जो भी इंटरेस्टेड बायर्स हैं वो Official Website पर जाके इसको रजिस्टर कर दीजिएगा। देखिए फाइनली ये तो हुई बात सारी जो नया अपडेट हमारे पास आया था Kia Sonet से रिलेटेड। अब अगर कुछ और आपको इसके बारे में बताऊं तो ये जो Kia Sonet होने वाली है ये सेम प्लेटफॉर्म पर डिजाइन और डेवलप की गई है जिस पर आपको Hyundai की वेन्यू देखने को मिलती है। तो यही वजह से, इसी वजह से आपको कई एलिमेंट्स डिजाइन की बात कर रहा हूं, कई एलिमेंट्स ऐसे भी देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको सिमिलर लगेंगे कि Hyundai की वेन्यू से एकदम। Hyundai की वेन्यू के अलावा इसमें आपको डिजाइन वाइज अगर बात करी जाए तो कई चीजें सेम देखने को और भी मिल जाएंगी, जो कि इसका बड़ा भाई एक तरीके से कह सकते हैं किया की सेल्टॉस है, उससे भी काफी ज्यादा इंस्पायर्ड होगी इसकी डिजाइन। अब देखिए फाइनली अगर इसके डिजाइन के बारे में बात करी जाए तो इसमें आपको सबसे पहले फ्रंट में आपको मिल जाएगी टाइगर नोज ग्रिल, जो कि काफी बढ़िया देखने को लग रही है। और इसके अलावा ग्रिल के अंदर आप मैश पैटर्न देख पाएंगे। इसके अलावा जो इसके हेडलैम्प्स हैं वो काफी ज्यादा बढ़िया हैं और उसके अंदर जो आपको एलईडी डीआरएल्स देखने को मिल जाएंगे वो वैम्पायर के दांतों के जैसे इंस्पायर्ड देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा बात करी जाए इसके फ्रंट में तो आपको फॉक्स स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। और सबसे मेन चीज जो इसके फ्रंट में आपको देखने को मिलेगी वो होगा इसका बोनेट, जो कि काफी ज्यादा मस्कुलर और काफी ज्यादा जो है आपको एंगुलर टाइप का देखने को मिल जाएगा, काफी ज्यादा स्कल्प्टेड होगा वो। देखिए इसके अलावा अगर कुछ और चीजों की बात करी जाए तो Kia Sonet में आपको मिल जाएंगे LED DRLs, LED headlamps, tiger nose grille के बारे में जो मैंने आपको बताया। इसके अलावा black roof with silver roof rails, alloy wheels, sporty bumpers, LED tail lights, LED stop light strip on tail gate, ये भी मिल जाएगी जो कि इसके पूरे बैक को कवर करती है ऑलमोस्ट। इसके अलावा आपको बता दूं कि सिल्वर फॉक्स स्किड प्लेट आगे और पीछे दोनों ही तरफ मिल जाएगी। तो ओवरऑल इसका डिजाइन और लुक्स वाइज अगर बात करें तो मुझे काफी ज्यादा पसंद आ रही है फिलहाल ये तो।
देखिए दोस्तों, इसके अलावा मैं आपको और बताना चाहूँगा कुछ इसके कैबिन और इंटीरियर्स के बारे में। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि इसमें कैबिन आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर बात करी जाए इसके कैबिन फीचर्स के बारे में तो जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, इसमें कई फीचर्स आपको बहुत सारे फीचर्स ऐसे देखने को मिल जाएंगे जो कि सेगमेंट फर्स्ट होने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर शुरुआत करी जाए तो इसमें आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा जो कि टेन इंचेस का होगा। इस सेगमेंट का सबसे बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम यही है। इसके अलावा ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम होगा ये एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो दोनों को ही सपोर्ट करेगा। इसके अलावा आपको इसमें ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा, इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाएगी, पुश बटन स्टार्ट स्टॉप होगा, यूवीओ कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी होगी, रियर एसी वेंट्स मिल जाएंगे, वायरलेस चार्जर मिल जाएगा। तो ये सारे कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि सेगमेंट फर्स्ट आपको किया की Sonet में देखने को मिल जाएंगे पहली बार। देखिए, इसके अलावा मैं कुछ इसके सेफ्टी से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा। तो इसमें कई फीचर्स ऐसे हैं जो कि आपको इसमें सेफ्टी के लिहाज से देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आपको बता दूं कि छह एयरबैग्स आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे, एबीएस विद ईवीडी होने वाला है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल मिल जाएगा, रियर पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाएगा, 360 डिग्री कैमरा जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी कुछ सेफ्टी के लिहाज से फीचर्स ऐसे मिल जाएंगे आपको जो कि Kia Sonet में देखने को मिलेंगे। देखिए, इसके अलावा एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा कि कई व्यूअर्स ये भी पूछ रहे थे कि इसमें क्या वेंटिलेटेड सीट्स हैं। तो फिलहाल आपको एकदम क्लियर और कंफर्म कर दूं कि अभी तक मेरे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है वेंटिलेटेड सीट से रिलेटेड, और मेरे ख्याल से इसमें आपको देखने को मिलेंगी भी नहीं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा एक प्रीमियम टाइप का जो है फीचर है। तो इसमें मुझे मुश्किल लग रहा है कि देखने को मिले। हालांकि आपको बता दूं, ऑटो एक्सपो 2020 में बताया था कि इसमें आपको वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिलेंगी, तो ऐसा नहीं है कि इसमें पॉसिबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिलहाल अभी तक ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है मेरे पास। अब देखिए दोस्तों, फाइनली इसके इंजन के बारे में अगर आपको बताऊं तो Hyundai Venue वाला ही इंजन आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसमें आपको तीन इंजन ऑप्शंस कुल मिला के देखने को मिल जाएंगे। एक होगा 1.2 लीटर्स का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन जो कि ऑलमोस्ट 82 bhp की पावर और 114 Nm का टॉर्क जनरेट करने में कैपेबल होगा। दूसरा होने वाला है 1.0 लीटर्स का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जो कि ऑलमोस्ट 118 bhp की पावर और 172 Nm का टॉर्क जनरेट कर पाएगा। इसके अलावा फाइनली जो तीसरा डीजल इंजन ऑप्शन होगा वो 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का डीजल इंजन होगा जो कि ऑलमोस्ट 98 bhp की पावर और 240 Nm का टॉर्क जनरेट कर पाएगा। अब देखिए, फाइनली अगर बात करी जाए इसके ट्रांसमिशन से रिलेटेड तो यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि इसमें आपको six speed manual, seven speed dual clutch automatic और सिक्स स्पीड आईएमटी ये तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे आपको इसमें। तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा अपडेट वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि Sonet जो है वो अपनी Official Website यानी कि Kia की Official Website पर लिस्ट कर दी गई है। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स दी। इसके अलावा आपको इसके डिजाइन से रिलेटेड सारी चीजें बताई, इसके इंजन से रिलेटेड, ट्रांसमिशन से रिलेटेड, इसमें जो आपको नए और इसमें सेगमेंट फर्स्ट फीचर्स मिलेंगे उसके बारे में कुछ बताया। अब दोस्तों, आप फाइनली मुझे बताइएगा कि आप लोग क्या सोचते हैं Kia की Sonet के बारे में, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है मेरे लिए तो वो भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, फाइनली अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.